नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लासेस से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई शिक्षा नीति पर आधारित, यानी कि सेमेस्टर प्रणाली के आधार पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन आंसर होने वाले हैं वो इतिहास यानी हिस्ट्री के होने वाले हैं। तो ये video BA first year, second year, third year तीनों ईयर छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के हिसाब से इस बार सभी BA first year, second year, third year तीनों में सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि जो एग्जाम का पैटर्न होगा वो सब्जेक्टिव का होगा। तो तीनों के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम आपको क्वेश्चन और आंसर बताते हैं और आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे, जिससे आप लोगों को एग्जाम में काफ़ी मदद मिले। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, यानी कि 30 से पहले के क्वेश्चन मैंने जो टॉप लेवल के थे आप सभी को बता चुका हूं मैं पिछली वीडियो में। ठीक है, तो आप लोग उसको जरूर देख लीजिएगा। हालांकि आज बात करेंगे टॉप लेवल में, फिल्टर करके क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट होते हैं। 30 नंबर है, यानी आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन लिखा कि सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि हड़प, आंसर पढ़ेंगे हम लोग, हड़प्पा संस्कृत का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध में मुख्यतः, ठीक है, मुख्यतः सिंधु घाटी में था। यहीं से इसका विस्तार दक्षिणी और पूर्व की ओर हुआ। इस प्रकार हड़प्पा संस्कृति के अंतर्गत पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग में सम्मिलित थे। ठीक है, सिंधु सभ्यता का विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम के बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट से लेकर पूर्व, ठीक है, उत्तर पूर्व में मेरठ तक यह समूचा क्षेत्र त्रिभुज के आकार का है। इसका पूरा क्षेत्र पर लगभग बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किमी है, यानी किलोमीटर है। अतः यह क्षेत्र पाकिस्तान से बड़ा तो है ही, प्राचीन मिस्र और मोसोपोटामिया से भी बड़ा है। ईसा पूर्व तीसरी और दूसरी शास्त्र शताब्दी में संसार में किसी भी संस्कृति का क्षेत्र हड़प्पा संस्कृति के क्षेत्र से बड़ा नहीं था। यानी कि सिंधु सभ्यता का विस्तार जो है वो आप लोगों को मैंने बताया दक्षिणी और पूर्वी की ओर हुआ है, और इस हड़प्पा संस्कृति के अंतर्गत पंजाब, ठीक है, ठीक है, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर पश्चिमी के सीमांत में भी सम्मिलित हैं। और इसका जो एरिया है, ठीक है, इसका जो क्षेत्रफल है वो काफ़ी दूर दूर फैला है और इसका क्षेत्रफल लगभग कैलकुलेट किया जाए तो बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग में, ठीक है, मीटर में है, किलोमीटर में है। तो लगभग ये कह सकते हैं आप लोग, ये लगभग जो आप समझते हैं आप लोगों का अपोनेंट देश, ठीक है, पाकिस्तान का जितना बड़ा <laughs> पाकिस्तान जितने में है उतने में ये क्षेत्रफल ही है, यानी कि सिंधु सभ्यता का विस्तार इतने में फैला हुआ है, ये समझ लीजिएगा। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बता भी दिया गया, ठीक है, और साथ साथ में ये भी बता दिया गया कि प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया से भी बड़ा है। ठीक है, प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया से भी बड़ा है ये।
तो आप लोग ऐसा कह सकते हैं कि ईसा पूर्व तीसरी और दूसरी शताब्दी में संसार में किसी भी संस्कृत का क्षेत्र हड़प्पा संस्कृत से क्षेत्र से बड़ा नहीं था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो रट लीजिएगा इसे। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक दो बार वीडियो और देखेंगे तो पूरी तरह समझ में आ जाएगा, क्योंकि एक बार वीडियो देखने से, एक बार किसी चीज़ को बताने से कोई बंदा समझ नहीं सकता, चाहे वो जो भी हो। ठीक है, ये तो क्वेश्चन है, इतना लंबा है फिर भी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। दो नंबर लिखा है, ठीक है, यानी कि इकतीस नंबर। हालांकि आज की इस वीडियो का दूसरा क्वेश्चन है, लिखा है कि सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार की थी। ध्यान दीजिएगा, सिंधु सभ्य सिंधु घाटी की सभ्यता थी वो किस प्रकार की थी। आंसर में आप लोगों को मिलेगा सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप में प्रथम नगरीकरण का प्रतिनिधित्व करती है। जनसंख्या का घनत्व, आर्थिक गतिविधि, तकनीकी प्रगति, उन्नत व्यापार एवं वाणिज्य तथा नगरों के व्यवस्थित रूप में होना आदि शहरीकरण की विशेषताएं हैं जो हड़प्पा सभ्यता में उपस्थित थी। हड़प्पाई नगर जाल की तरह व्यवस्थित, ठीक है, व्यवस्थित थे, जो ग्रिड प्रणाली पर आधारित था। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल आदि स्थल शहरीकरण का महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। ओके, चलिए अगला पॉइंट है कि प्रत्येक नगर दो भागों में वर्गीकृत था। ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक नगर दो भागों में वर्गीकृत था, यानी कि विभाजन था, ठीक है, जिसमें प्रथम पश्चिमी टीला एवं द्वितीय पूर्वी टीला था। पश्चिमी टीले अपेक्षाकृत ऊंचे एवं छोटे थे। इन टीलों पर किले या दुर्ग उपस्थित थे। और उसके बाद आ जाता पूर्वी टीले। पूर्वी टीले से शहर साक्ष्य मिला है जो अपेक्षाकृत बड़ा था। पूर्वी टीले में व्यापारी, शिल्पकार, कारीगर एवं श्रमिक रहते थे, ठीक है। और लिखा है कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो एवं कालीबंगा में नगर, दुर्ग एवं प्राचीर युक्त निचला नगर, ठीक है, निचला नगर अलग अलग स्थित थे। सिंधु सभ्यता के शहरों में मकान प्रायः पक्की ईंटों से निर्मित थे। कालीबंगा में पक्की हुई, ठीक है, पकी हुई ईंटों का प्रयोग केवल नालियों, कुओं एवं दहलीजों के निर्माण में किया जाता था। तो ये रहा सिंधु घाटी सभ्यता की जो किस आकार का था, किस प्रकार का था, उसके बारे में इसका संक्षिप्त परिचय या जानकारी, ठीक है। तो किस प्रकार की थी आप लोगों को इस आंसर से समझ में I hope आ गया होगा। नहीं भी आया तो एक बार दो बार और पढ़ लीजिएगा। हालांकि ये मैं पीडीएफ कोशिश करूंगा आपके Telegram पे डाल दूंगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप लोग पढ़ लीजिएगा आंसर, ठीक है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्राचीन इतिहास, ठीक है, प्राचीन सॉरी प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का महत्व बताइए। तो प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का जो महत्व है वो आपके सामने निम्नवत है, जो कि हम आपको भी बता रहे हैं। लिखा है आंसर में कि पुराण भारतीय साहित्य की अमर रचनाएं हैं। ध्यान दीजिएगा, पुराण भारतीय साहित्य की अमर रचनाएं हैं। पुराण का तात्पर्य प्राचीन होता है। ध्यान रखिएगा, पुराण का तात्पर्य यानी पुराण का मतलब प्राचीन होता है। डॉक्टर राजबली पांडे ने पुराणों को प्राचीन भारतीय इतिहास का विश्वकोश माना है। ध्यान दीजिएगा, डॉक्टर राजबली पांडे ने पुराणों को प्राचीन भारतीय इतिहास का विश्वकोश माना है। इसका अर्थ है पुराना आख्यान, ठीक है, पुराना आख्यान। पुराणों के वर्ण्य विषय के बारे में कहा गया है कि, ठीक है सर, ठीक है, सर्गच प्रतिसर्गच वंशो मनवंतराणि, ठीक है, मन वंत्राणि चा वंशानुचरिताम चवे पुराणाम पंचला, ठीक है, पंचलक्षणाम। तो इसका अर्थ होता है यानी कि अर्थात पुराणों के अंतर्गत सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, ठीक है, मनवंतर और वंशानुचरित का समावेश है और यही पुराणों के पंच लक्षण हैं। ठीक है, प्रोफेसर बी एस पाठक के अनुसार वंश और वंशानुचरित, ठीक है, वंशानुचारित पुराण साहित्य के आवश्यक अंग बताए गए हैं और पुराणों में विभिन्न शासन वंशों के वंश वृक्ष दिए गए हैं। पुराणों का रचना काल महाकाव्यों से गुप्त काल तक माना जाता है। पुराणों की संख्या 18 है जो भिन्न भिन्न समयों पर रचे गए हैं। तो ये रही आप लोगों के सामने प्राचीन इतिहास, ठीक है, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का क्या योगदान या महत्व, या आप लोग कह सकते हैं कि क्या इसका इम्पैक्ट, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रभाव क्या था, ठीक है, या महत्व क्या था। तो आप लोगों को इससे इसके आंसर के बारे में जानकारी हो गई होगी। अगर नहीं हुई तो मैं आपको फिर से वही कहूँगा कि एक बार दो बार क्वेश्चन को और पढ़ लीजिएगा, ठीक है, पूरी तरह समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएँ प्रचलित थी। ध्यान दीजिएगा, वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएँ प्रचलित थी। अभी आंसर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका क्या मतलब है। लिखा है कि ऋग्वेद में जिन देवताओं की पूजा अर्चना एवं स्तुतियाँ मिलती हैं वह प्राकृतिक तत्वों से निहित शक्तियों के प्रतीक हैं। ऋग्वेद, ठीक है, ऋग वैदिकालीन ऋषि संसार में विभिन्न प्रकृति स्वभावों को देखकर प्रभावित हुए, वह उनमें से, ठीक है, वह उनमें से वे नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव करते थे। इन नैसर्गिक शक्तियों को ऋषियों ने देवताओं की उपलब्धि मानकर देवताओं के विषय में उत्पन्न विभिन्न भावों को वाक्य के रूप में परिणत कर दिया। इन पवित्र वाक्यों के द्वारा, ध्यान दीजिएगा, इन पवित्र वाक्यों के द्वारा देवताओं की आराधना की जाने लगी। इस प्रकार ऋग्वैदिक धर्म का जन्म हुआ। तत्कालीन समाज में यह माने जाना लगा कि तेज शक्ति ज्ञान व सत्य देवताओं के गुण हैं तथा वे बुराई को समाप्त, प्रकृति के नियम को नियमित, पापी को दंड एवं सदाचारी को पुरस्कृत करते थे। तो I hope आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि वैदिक काल में क्या, ठीक है, धार्मिक की मान्यताएं ठीक है, प्रचलित थी, क्यों प्रचलित थी और इसका रीजन क्या था।
तो आप सभी को मालूम हो गया होगा, ठीक है, कि ऋग्वेदकालीन ऋषि संसार में विभिन्न प्रकृति शोभा को देखकर प्रभावित हुए और इनमें से नर्स, ठीक है, नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव करते थे। इन नैसर्गिक शक्तियों को ऋषियों ने देवताओं के उपलब्ध मानकर देवताओं के विषय में, ठीक है, विभिन्न, ठीक है, विषयों में उत्पन्न विभिन्न भावों को वाक्य के रूप में परिणत कर दिया। इन पवित्र वाक्यों के द्वारा देवताओं की आराधना की जाने लगी। इस वक्त ऋग्वैदिक धर्म का जन्म हुआ। तत्कालीन समाज में यह माने जाना लगा कि तेज शक्ति ज्ञानवान देवताओं के गुण हैं तथा बुराइयों को समाप्त प्रकृति के नियम नियमित पापी को दंड एवं सदाचारी को पुरस्कृत करते हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे। लिखा है कि उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं? तो ध्यान दीजिएगा, उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, आंसर में आप लोगों को ध्यान देना है। लिखा है कि हेडिंग डाल देना आप लोगों को आंसर जब लिखना है क्वेश्चन आंसर शीट में, सॉरी, लिखा है कि ऋग्वैदिक युग के पश्चात के काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ऋग्वैदिक युग के बाद के यानी कि पश्चात के काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं, ठीक है। ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद की रचना की गई थी। ध्यान दीजिएगा, ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद की रचना की गई थी, किंतु उत्तर वैदिक काल में शेष तीन वेद जो कि सामवेद, ठीक है, सामवेद, यजुर्वेद व अथर्ववेद, इन तीनों की रचना या फिर आप लोग कह सकते हैं तीनों वेद की, ठीक है, रचना काल यही है, ठीक है, रचना जो हुई है वो वैदिक काल में हुई है। अगला है इसी में पॉइंट लिखा है कि ब्राह्मण ग्रंथों, उपनिषदों एवं आरण्यकों की रचना हुई। इस युग में आर्य सभ्यता, ठीक है, सैन्य सैन्य पूरब एवं दक्षिण में फैली। प्राचीन आर्यों का उत्तर पश्चिमी भारत अब, अब उपेक्षित हो गया था, ठीक है, उपेक्षित हो गया था तथा आर्य संस्कृति का केंद्र अब कुरुक्षेत्र बन गया था। उत्तर वैदिक काल में हिमालय से विंध्याचल के मध्य का संपूर्ण भाग आर्यों के प्रभाव क्षेत्र में आ गया था। इस युग में आर्यों के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनैतिक स्थिति में ऋग्वैदिक काल की तुलना में बहुत अंतर आ गया। तो आप लोगों को मालूम हो गया वैदिक, ठीक है, उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं। तो आप लोगों को मेन पॉइंट ये याद रखना है कि ऋग्वेद के पश्चात उत्तर वैदिक काल, ठीक है, उत्तर वैदिक युग आता है और ऋग्वेद में जो था उसमें सिर्फ ऋग्वेद की रचना हुई है और जो उत्तर वैदिक, ठीक है, उत्तर वैदिक काल है उसमें बाकी के जो तीन वेद हैं, चार वेद होते हैं, आप लोगों को मालूम है कि यजुर्वेद, ठीक है, ऋग, ठीक है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, चार होते हैं। तो योदिक ऋग्वेद वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद की हुई है और जो उत्तर वैदिक काल है उसमें सामवेद, ठीक है, यजुर्वेद व अथर्ववेद की रचना हुई है, या याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। तो आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। फिलहाल एक दो बार पढ़ेंगे तो आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाकाव्य काल की नैतिक दशा कैसी थी। तो महाकाव्य काल क्या है, इसकी नैतिक दशा के बारे में आप लोगों को अभी मालूम हो जाएगा, हम पढ़ेंगे। लिखा है कि महाकाव्य काल में नैतिक मूल्यों पर कितना बल दिया जाता था, इसका पता हमें, ठीक है, तदयुगीन महाकाव्यों रामायण एवं महाभारत से चलता है। यानी कि महाकाव्य काल में नैतिक मूल्यों पर कितना बल दिया गया, यानी कि उसके, उसके बाद महाकाव्य काल में उसके बारे में क्या कितना योगदान किया गया, किसके बारे में कितना प्रचलन हुआ, ठीक है, इसका पता हमें महाकाव्यों रामायण एवं महाभारत से चलता है, यानी कि महाकाव्य जो रामायण और महाभारत इससे पता चलता है, ठीक है। रामायण में आदर्श समाज की स्थापना हेतु व्यक्ति के पारस्परिक संबंध संबंधों एवं नैतिक मूल्यों की महत्ता पर विशेष बल दिया गया। ध्यान दीजिएगा, रामायण में आदर्श समाज की ठीक है, आदर्श समाज की स्थापना हेतु व्यक्ति के पारस्परिक संबंधों में नैतिक मूल्य मूल्यों की महत्व पर विशेष बल दिया गया। उस समय सत्य आचरण एवं कर्तव्य पालन को अनिवार्य माना गया। महाभारत में कर्म योग के सिद्धांत के पालन पर विशेष बल दिया गया। इस युग में कर्म की महत्ता को समाज में प्रमुख स्थान दिया गया। ध्यान दीजिएगा, इस युग में कर्म यानी कि काम को, महत्व को, यानी कि कोई भी कर्म करे उसके पास, ठीक है, उसके महत्व को समाज में प्रमुख स्थान दिया गया है। अतः स्पष्ट है कि इस काल, ठीक है, स्पष्ट है कि इस काल में लोग आदर्शवादी थे। वे कतर कर्तव्य पालन हेतु अपने दायित्वों का दृढ़ता से निर्वाह करते थे। समाज में चारों वर्णों के कार्य बांटे हुए थे। लोगों को किसी प्रकार का भय नहीं था। व्यक्ति के पद एवं गरिमा के अनुसार उसे उचित सम्मान दिया जाता था। इस प्रकार तत्कालीन समाज की नैतिक दशा उच्च थी। ध्यान दीजिएगा, यानी कि महाकाव्य की जो नैतिक दशा थी वो उच्च तो थी, और इसमें रामायण और महाभारत जैसे, ठीक है, ठीक है, जैसे महाकाव्यों से इसका आ, कितना योगदान है या इस पर कितने मूल्यों पर बल दिया, ठीक है, बल दिया गया है, वो आप लोगों को इस जो आंसर इससे मालूम होता है। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। एक से दो बार आप वीडियो और देखेंगे तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ पूरे क्वेश्चन और आंसर समझ में आ जाएंगे। ये आपके डिपेंड करता है, अगर नहीं देखेंगे तो नहीं समझ में आएगा, मैं सिंपल से बोल रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि नदी घाटियों में, ठीक है, नदी घाटियों में सभ्यता के उदय के क्या कारण थे। तो इसके आंसर जो है, इसके आंसर के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, अगर आप लोगों के ज़्यादा कमेंट आते हैं तो, ठीक है। फिलहाल आज के इस वीडियो में मैंने कुछ क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी टॉप लेवल के हैं। मैं ज़्यादा क्वेश्चन आंसर नहीं प्रोवाइड करता हूँ, कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करूँगा। जितना भी बताऊँ उतना आपके समझ में आ जाए, बस मैं यही चाहता हूँ। तो आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए यार अपने दोस्तों यारों में, ठीक है। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो कमेंट करके पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।